लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंबिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें एनमेंसी चुनाव में शेकाप की एंट्री बालारम पाटिल बोले 111 सीटों पर उतारेंगे उमीदवार दिखाएंगे ताकत राइगण और पन्वेल में राजनितिक हासिये पर चल रही शेतकरी कामगार पाटी अब नवे मुंबई मनपा चुनाव में किस्मत आजमानी की तैयारी में है वाशी में आयोजित एक प्रेस कॉंफरेंस में शेकाप के सीनियर लेडर विधायक बालारम पाटिल ने कहा कि पाटी महाविकास आघाडी के समर्थन या गनेश नाई के विरोध के लिए नहीं बलकि अपनी ताकत को उभारने के लिए चुनावी मैदान में उतरना चाहती ह उन्होंने कहा कि हम CPM एवं आप जैसे मित्रे दलों के साथ मिलकर नव्य मुंबई के सभी 111 सीटों पर अपने उमिद्वार उतारेंगे आप जैसे मिलकर नव्य मुंबई के सभी 111 सीटों पर नव्य मुंबई के साथ में उतर पर नवी मुंबई के साथ है आपको यहां पे बुलाया है आपका स्वागत है यह जो इलेक्शन है हम लोग एक नए मुंबई के अपनर जो एक दोनों बाजू जो महाविकाश आगाडियों पीजेपी इन दोनों के विचारों से सहमेत नहीं है इसी जो विचार दाहरा है उनको इकटा करने के दिश्या में अपने साथ मित्रपक्ष और संगर्टनों को लिखे यह चुनाव लड़ने जा रहे हैं यह बात सही है कि पिछली बार हमें यहां पे कोई येश नहीं मिलाता है लेकिन उसके पिछली बार हमारे एक कर्पोरेटर यहां पिछली के आया था तीन सीट पे हम दूसरे रपर पर थे और अभी जो हलाज चल रहे उसके चलते हैं जो विचार लेकि हम लोग सुशल इसमें चलते हैं वहां पर बड़ी स्पेस है जिसके तलाश में हम लोग काम करना चाहते हैं और यह जो विचारों के लोग है परियाइक होना चाहते हैं उस दिश्या में हम इस इलेक्शन में है हम लोग यहां पर आये हैं जो अब सभी के चर्चा में आया उसके उपरान मुझे विश्वास है कि हमें यहां प्येश में वहीं शेतकरी कामगार पार्टी के प्रदेश सच्यूर्ट एडवर्किट राज जनता के बीच जाना चाहती है बताते चले कि पिछले मनपा चुनाओं से पहले भी शेकाप ने जो राजमाईश की थी फिलहाल देखना होगा शेकाप नवी मुंबई में अपने दमखम कितना दिखा पाती है व्यूरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया